जय हिंद दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं एसएससी कांस्टेबल जीडी भर्ती 2023 के एग्जाम सिलेबस के बारे में। आप सभी को पता है कि एसएससी कांस्टेबल जीडी का जो नई भर्ती है उसका फॉर्म जो है 24 नवंबर से आपका शुरू होने वाला है, यानी कि 24 नवंबर से आप सभी इसकी फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप सभी इस भर्ती में जाना चाहते हैं तो आपको जो है इसका तैयारी शुरू कर देना चाहिए ताकि आपका फाइनल सिलेक्शन जो है हो सके। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में जानेंगे इसकी एग्जाम के फुल सिलेबस के बारे में, यानी कि जो है इसके एग्जाम में जो है कौन-कौन से चैप्टर से आपका प्रश्न आते हैं, जितने भी आपका सब्जेक्ट से इसमें प्रश्न पूछते पूछे जाते हैं तो सब्जेक्ट वाइज और चैप्टर वाइज जो है आज की इस वीडियो में आपको सिलेबस बताएंगे। और जो भी चैप्टर के बारे में इस वीडियो में बताएंगे उसे अगर आप सभी पढ़कर जाते हैं तो डेफिनेटली है 100% जो है आपका सिलेक्शन इसमें हो जाएगा। तो दोस्तों अगर आप भी इस भर्ती की फुल सिलेबस जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिएगा और इसकी तैयारी आपको कैसे करना है ये भी आज की इस वीडियो में जानेंगे। तो वीडियो में आप सभी बने रहिए और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि एसएससी कांस्टेबल जीडी भर्ती रिलेटेड सभी अपडेट आपको इस चैनल पर देखने को मिलेंगे। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं इसकी एग्जाम सिलेबस के बारे में। तो देखिए दोस्तों इस भर्ती की एग्जाम सिलेबस की बात करें एसएससी कांस्टेबल जीडी भर्ती 2023 की, तो सबसे पहले तो आप सभी को पता होगा इसका फॉर्म जो है 24 नवंबर से शुरू होगा और इसका जो फॉर्म है दिसंबर मंथ तक चलने वाला है। हो सकता है कि दोस्तों जो ये भर्ती है आपको अक्टूबर में भी देखने को मिल जाए, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि जो डेट दिया गया है उसी डेट को आए, उसके पहले भी आपको भर्ती देखने को मिल सकता है। और ऐसा जो है पिछले बार 2022 के भर्ती में हुआ था। तो आप सभी बिल्कुल जो है इसकी तैयारी शुरू कर दीजिए अगर अभी तक आप शुरू नहीं किए हैं तो। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं इसकी चैप्टर वाइज कंप्लीट डिटेल्स के बारे में। तो इसके सिलेबस सबसे पहले आप सभी देख लीजिए कि सिलेबस क्या है। तो देखिए दोस्तों इसमें जो टोटल आपका प्रश्न है, यहाँ पे टोटल की बात करें तो टोटल आपका 80 प्रश्न पूछे जाएंगे इसके एग्जाम में। और नंबर ऑफ मार्क्स की बात करें तो 160 नंबर का जो है आपका टोटल एग्जाम होगा। और ड्यूरेशन की बात करें यानी कि टाइम आपको एग्जाम में कितना मिलेगा, तो टाइम आपका जो है 60 मिनट इसमें मिलने वाला है। तो टाइम यहाँ पे जो है थोड़ा सा कम मिलता है क्योंकि 60 मिनट आपको समय दिया जाएगा और 80 टोटल प्रश्न रहेंगे। तो इसका मतलब है कि आपका स्पीड जो है प्रश्न सॉल्व करने का वह अच्छा होना चाहिए, तभी जाकर आप फुल स्कोर कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों इसमें सिलेबस की बात करें तो जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग से जो है आपका 20 प्रश्न रहेंगे और कौन-कौन से चैप्टर से ये 20 प्रश्न रहेंगे ये इस वीडियो में आपको बताएंगे। और प्रत्येक प्रश्न 2 नंबर का है तो 40 आपका मार्क्स का हो जाएगा। इसी तरह जनरल नॉलेज एंड अवेयरनेस से जो है आपका 20 प्रश्न रहेंगे, मैथमेटिक्स से 20 प्रश्न रहेंगे और English या Hindi तो आप अपने अकॉर्डिंग जो भी इसमें से लैंग्वेज लेना चाहते हैं उसे आप सभी ले सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड है। तो इससे 20 प्रश्न रहेंगे 40 नंबर का, टोटल 80 प्रश्न हुआ 160 नंबर का और 60 मिनट जो है इसमें समय आपका दिए जाएंगे।
इसके बाद दोस्तों इसमें निगेटिव मार्किंग आप सभी को बता दें, इसमें निगेटिव मार्किंग भी रहता है, तो 0.50 का निगेटिव मार्किंग इसमें रहेगा, यानी कि दो प्रश्न अगर आप सभी गलत करते हैं तो एक आपका सही जो है कट जाएगा। तो इसे आपको ध्यान में रखना है, 0.50 का निगेटिव मार्किंग है। अब दोस्तों चलिए यहाँ पर देखते हैं कि चैप्टर वाइज जो है सिलेबस के बारे में। तो देखिए दोस्तों, आपको जो भी चैप्टर हम यहाँ पे बताएंगे, आप सभी को जो भी चैप्टर यहाँ पे हम बताएंगे उसे अगर आप सभी पढ़कर जाते हैं तो आपका सिलेक्शन जो है 100% होने वाला है। और आप जिस भी चैप्टर को आपको यहाँ पे बताने वाले हैं जिस सब्जेक्ट से, उसे अगर आप पढ़कर जाते हैं तो अगर आप अच्छे से पढ़कर जाते हैं तो 100 में 100 स्कोर आप आसानी से कर सकते हैं, क्योंकि इन्हीं सभी चैप्टर से आपका प्रश्न आएगा, एक भी बाहर से प्रश्न आपको देखने को नहीं मिलेंगे। तो सबसे पहले SSC GD Hindi chapter के बारे में बात करते हैं, यानी कि Hindi के सिलेबस के बारे में। और आप सभी को पता होगा कि Hindi जो है एक स्कोरिंग सब्जेक्ट है, यानी कि आप इसमें जितना ज़्यादा हो सके नंबर लाए, क्योंकि ये एक स्कोरिंग सब्जेक्ट आपका होता है। Hindi में मैक्सिमम कैंडिडेट जो है ज़्यादा से ज़्यादा नंबर लाते हैं और ये जो है कम पढ़कर भी आप सभी ज़्यादा स्कोर इसमें कर सकते हैं। तो ये एक स्कोरिंग सब्जेक्ट है और इसमें फुल मार्क्स का आपको जो है टारगेट रखना चाहिए। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे बात करते हैं प्रश्न के बारे में। तो सबसे पहले तो गद्यांश आधारित प्रश्न, इससे आप सभी यहाँ पे पांच जो है प्रश्न आपको देखने को मिल जाएंगे। गद्यांश एक आपका दिया रहेगा और उससे रिलेटेड पांच क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। तो ये तो गद्यांश आधारित जो प्रश्न है, इससे टोटल आपका पांच प्रश्न रहेगा, यानी कि देखा जाए तो इसी से आपका जो है दस नंबर कंप्लीट होने वाला है। तो गद्यांश आधारित प्रश्न से प्रत्येक साल जो है पाँच प्रश्न आपका पूछे जाते हैं। इसके बाद दोस्तों अनेक शब्द के लिए एक शब्द, इससे भी आपका जो प्रश्न है दो से तीन आपको देखने को मिल सकता है। किसी शिफ्ट में दो भी रहेगा, किसी में तीन भी आपको देखने को मिलेगा। तो अनेक शब्द के लिए एक शब्द, इससे भी आपका प्रश्न प्रत्येक शिफ्ट में प्रत्येक साल आपसे पूछा जाता है। शुद्ध अशुद्ध वाक्य, देखिए दोस्तों इससे भी आपका प्रश्न रहते हैं, इससे भी आपको दो प्रश्न देखने को मिल जाएंगे। इसके बाद दोस्तों विलोम शब्द हो गया, इससे भी आपका प्रश्न पूछे जाते हैं। सही वर्तनी वाले शब्द आपका हो गया, इससे भी प्रश्न आपका पूछे जाते हैं। रिक्त आधारित आपका जो हो, हो गया प्रश्न, इसके अलावा मुहावरा और पर्यायवाची शब्द। तो देखिए दोस्तों ये जो आठ आपको चैप्टर हम बताए हैं, यहाँ पर देख सकते हैं Hindi में मात्र जो है आपको ज़्यादा कुछ नहीं पढ़ना है, मात्र ये आठ जो चैप्टर आपको यहाँ पे बता रहे हैं, इसी आठ चैप्टर को अगर आप सभी पढ़कर जाते हैं तो डेफिनेटली है कि 20 में 20 प्रश्न आपका आसानी से लड़ जाएगा, कोई भी प्रॉब्लम इसमें नहीं होगा। अगर आप सभी ये आठ जो चैप्टर बता रहे हैं इसे पूरा अगर आप सभी पढ़कर जाते हैं तो। तो दोस्तों I hope आप सभी समझ गए होंगे, ये आपका Hindi का सिलेबस हो गया।
इसके अलावा दोस्तों अब मैथ के बारे में बात करते हैं। तो देखिए दोस्तों मैथ की बात करें तो काफ़ी सारा काफ़ी सारे स्टूडेंट का मैथ जो है कमज़ोर होता है और काफ़ी सारे स्टूडेंट जो है मैथ में अच्छा स्कोर भी करते हैं। तो अगर आपका मैथ कमज़ोर है तो आप बिल्कुल जो चैप्टर आपको बता रहे हैं इसे ही आप पढ़ कर जाइएगा। देखिए दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे बात करें तो मैथ में जो ज़्यादातर जितने भी प्रश्न होते हैं वो सभी अर्थमेटिक से होते हैं। अर्थमेटिक से ज़्यादा प्रश्न इसमें पूछे जाते हैं। एडवांस से काफ़ी कम प्रश्न होते हैं। एडवांस से जो है प्रश्न जो है काफ़ी कम आपको देखने को मिलेगा। तो अर्थमेटिक से लगभग आप सभी मानकर चलिए कि 95% प्रश्न जो है मैथ का अर्थमेटिक से ही रहता है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले बात करें परसेंटेज की, परसेंटेज से आपका प्रश्न रहेगा। इसके अलावा प्रॉफिट एंड लॉस से रहेगा, टाइम एंड डिस्टेंस से रहेगा, टाइम एंड वर्क से रहेगा। ये जो चैप्टर बता रहे हैं ये सभी चैप्टर से डेफिनेटली है कि प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे ही। तो ये जो आप सभी चैप्टर देख रहे हैं यहाँ पे percentage, profit loss, time and distance, time and work, ये चैप्टर जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपका हो गया पार्टनरशिप, जिसे साझेदारी Hindi में बोलते हैं, पाइप एंड सिस्टर्न हो गया, ट्रेन हो गया, ट्रेन से रिलेटेड भी प्रश्न जो है रेलगाड़ी इसका Hindi होता है, इससे रिलेटेड भी प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। बोट एंड स्ट्रीम करंट हो गया। इसके अलावा दोस्तों सिंपल इंटरेस्ट हो गया, कंपाउंड इंटरेस्ट हो गया, जो चक्रवृद्धि ब्याज और सिंपल ब्याज जो साधारण ब्याज होता है उससे आपका पूछे जाते हैं। इसके अलावा एज प्रॉब्लम हो गया, एवरेज हो गया, सिंप्लीफिकेशन हो गया, एलसीएम एंड एचसीएफ हो गया। इसके अलावा square root, power and index हो गया। इसके अलावा दोस्तों आपका यहाँ पे अलजाबरा और मेंसुरेशन। तो मात्र ये जो सत्रह चैप्टर आपको यहाँ पे बताए हैं मैथ में, इन्हीं सत्रह चैप्टर को जो है आपको देखकर जाना है, एक भी प्रश्न इससे बाहर आपका नहीं आने वाला है। और आप सभी को बता दें इसमें जो है आपका यहाँ पे अलजाबरा से जो है किसी शिफ्ट में आपको प्रश्न देखने को मिल सकता है, किसी शिफ्ट में नहीं भी आता है, लेकिन बाकी जितने भी आपका चैप्टर है उन सभी से डेफिनेटली है कि प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे ही। तो ये सत्रह चैप्टर है आपका यहाँ पे मैथ का, और इसी को जो है आपको पढ़कर जाना है। डेफिनेटली आपका जो है मैथ से एक भी प्रश्न नहीं छूटेगा। तो ये तो रहा दोस्तों मैथ का सिलेबस। अब रीजनिंग की सिलेबस जानने से पहले आप सभी को बता दें, अगर आप सभी SSC Constable GD की तैयारी कर रहे हैं और इसके लिए अगर आप सभी बुक परचेज करना चाहते हैं तो आपके लिए बेस्ट बुक रहेगा चक्षु पब्लिकेशन का। आप सभी को बता दें यह एक कंप्लीट गाइड है, इसमें आपको सभी सब्जेक्ट देखने को मिल जाएंगे। जो अभी आपको सिलेबस बताए हैं उस सिलेबस के अकॉर्डिंग जो है सभी सब्जेक्ट इसमें आपको देखने को मिल जाएंगे और जितने भी सब्जेक्ट है सभी से रिलेटेड जो है इसमें आप सभी देखेंगे चैप्टर वाइज जो है, चैप्टर वाइज जो है सभी सिलेबस से रिलेटेड जो है यहाँ पे देख सकते हैं। चैप्टर वाइज आपको सिलेबस इसमें देखने को मिलेंगे और सभी चैप्टर से काफ़ी सारे प्रश्न, उसका सॉल्यूशन एंड आंसर सभी कुछ इसी बुक में आपको देखने को मिलेगा। तो ये कंप्लीट गाइड के थ्रू आप सभी अपनी तैयारी को जो है पूरी तरह से कर सकते हैं।
इसके अलावा दोस्तों प्रैक्टिस सेट लगाने के लिए चक्षु पब्लिकेशन का प्रैक्टिस सेट भी आता है, तो कंप्लीट गाइड और प्रैक्टिस सेट दोनों बुक को आप सभी परचेज कर सकते हैं और अपनी तैयारी को और ज़्यादा मजबूत बना सकते हैं। इसके परचेज का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या नज़दीक के मार्केट से भी जाकर इस बुक को आप सभी ले सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं रीजनिंग की सिलेबस के बारे में। तो देखिए दोस्तों रीजनिंग की सिलेबस की बात करें तो इसमें कोडिंग डिकोडिंग से आपका प्रश्न रहेगा, डायरेक्शन सेंस टेस्ट से प्रश्न रहेगा, ब्लड रिलेशन से रहेगा, सीटिंग अरेंजमेंट से रहेगा, इसके अलावा एनालॉजी टेस्ट से आपका प्रश्न रहेगा, सीरीज टेस्ट से रहेगा, कैलेंडर से रहेगा, टाइम एंड क्लॉक से रहेगा। इसके अलावा problem based on English alphabet, non verbal reasoning, non verbal reasoning से जो है तीन से चार प्रश्न आपको देखने को मिल जाते हैं। तो ये दस चैप्टर आपको जो यहाँ पे बता रहे हैं ये रीजनिंग का है और इन दस चैप्टर को अगर आप सभी देख लेते हैं तो इससे भी प्रश्न आपका एक भी छूटने वाला नहीं है। आप किसी भी जो है पहले जो भी एग्जाम हुआ है किसी भी एग्जाम में अगर आप देखेंगे तो इन्हीं दस चैप्टर से प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। तो ये जो है रीजनिंग का आपका सिलेबस रहा। और दोस्तों इसके बाद यहाँ पे जीके जीएस की बात करें तो देखिए दोस्तों जीके जीएस इसमें जो है करेंट अफेयर्स से आपका तीन से लेकर जो है पाँच तक आपका जो है करेंट अफेयर्स देखने को मिल सकते हैं। किसी शिफ्ट में तीन भी रहता है, किसी में पाँच भी रहता है। तो करेंट अफेयर्स भी इसमें आप सभी लेकर चलिएगा, करेंट अफेयर्स भी आपका इसमें रहेगा। तो तीन से पाँच आपका करेंट अफेयर्स रहेंगे। लास्ट जो है सिक्स मंथ का आप सभी करेंट अफेयर्स देख लीजिएगा और अगर आपके पास समय है तो एक साल का भी आप सभी देख कर जा सकते हैं, करेंट अफेयर्स आपका कंप्लीट हो जाएगा। और बाकी जो प्रश्न रहा तो बाकी जो है बेसिक लेवल का आपका प्रश्न रहता है। तो इसके लिए काफ़ी सारे जो है जीके जीएस के जो बुक होते हैं जो आप सभी पढ़ते भी होंगे, जैसे कि लूसेंट का एक बुक आता है वो भी काफ़ी फेमस है, तो उससे भी आप सभी जीके जीएस कंप्लीट कर सकते हैं। तो बेसिक लेवल का जीके जीएस आपका रहता है। तो जीके जीएस में आप सभी जो है बेसिक लेवल के जो भी प्रश्न है उसे आपको पढ़कर जाना है। और अभी जो बुक आपको बताए हैं उस बुक को अगर आप सभी लेते हैं तो उसमें भी आपको जीके जीएस काफ़ी सारे देखने को मिल जाएंगे। तो ये जो है जीके जीएस आपका प्रश्न जो है साइंस, इसके अलावा सोशल साइंस, करेंट अफेयर्स, यही सभी जो है आपका जीके जीएस से प्रश्न पूछे जाते हैं। तो टेंथ स्टैंडर्ड जो है आपको जीके जीएस देखकर जाना है। तो ये तरह है दोस्तों आपका सिलेबस। और यहाँ पे आप सभी को बता दें जीके जीएस जो होता है ये जो है स्कोरिंग सब्जेक्ट नहीं है। मैक्सिमम कैंडिडेट का आप सभी देखे होंगे कि जीके जीएस में जो है ज़्यादा मार्क्स नहीं आ पाता है, लेकिन अगर आपका सही है तो आप अच्छा स्कोर कर सकते हैं। तो जीके जीएस का आपको बता दिए। इसके बाद आपका रीजनिंग जो हो गया ये आपका स्कोरिंग सब्जेक्ट है, इसमें आप सभी आसानी से जो है ज़्यादा नंबर जो है ला सकते हैं क्योंकि ये एक स्कोरिंग सब्जेक्ट होता है रीजनिंग। इसके अलावा आपका, आपका Hindi एक स्कोरिंग सब्जेक्ट हो गया, मैथ भी आपका स्कोरिंग सब्जेक्ट होता है, लेकिन काफ़ी सारे स्टूडेंट मैथ में कमज़ोर होते हैं। तो दोस्तों ये रहा आपका फुल सिलेबस। आई होप आप सभी समझ गए होंगे। तो आप सभी इसके अकॉर्डिंग तैयारी कीजिए। और इस पीडीएफ को अगर आप सभी देखना चाहते हैं तो आप हमारे जो टेलीग्राम है, आप सभी को बता दें इस पीडीएफ को अगर आप लेना चाहते हैं तो आप जो मेरे टेलीग्राम है KP study point, link description में आपको मिल जाएगा। तो टेलीग्राम पर जाइएगा, आपको ये जो है पीडीएफ देखने को मिल जाएगा। अगर आप सभी इसे देखना चाहते हैं तो kp study point Telegram पर इस पीडीएफ को हम प्रोवाइड करा देंगे। तो दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे।